नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लेयर थ्री एजुकेशन में। और आज मैं गणित PEDAGOGY का मॉक टेस्ट थर्टी थ्री लेकर आया हूँ। इससे पहले मैंने आपके बत्तीस वीडियो बना चुका हूँ, जिसमें आपके पंद्रह क्वेश्चन है, मतलब 500 प्लस क्वेश्चन मैंने आपके MATHS pedagogy के ऊपर बना दिए हैं। और आपके अब चैप्टर वाइज चल रहे हैं, जिसमें आपके एक हज़ार क्वेश्चन की सीरीज है। आज अपन पढ़ेंगे इकतीस से क्लास इकतीसवां क्वेश्चन देखेंगे। इससे पहले मैंने आपको ये चैप्टर वाइज पढ़ रहे हैं, तो मैंने आपको ये सारे क्वेश्चन करा दिए हैं। अगर आपने पुराने वीडियो नहीं देखे तो एक बार उनको जाके विजिट कर लेना लेयर थ्री एजुकेशन पर। आपके रोज़ मॉर्निंग में एक दिन hindi pedagogy के क्वेश्चन आते हैं, एक दिन MATHS pedagogy के क्वेश्चन आते हैं। रोज़ सुबह आपको आठ बजे डेली वीडियो देखना है। एक दिन hindi pedagogy का आता है, एक दिन MATHS pedagogy का आता है। और शाम को डेली आज से मॉक टेस्ट की सीरीज चालू हुई है, जिसमें आपके बीस क्वेश्चन हैं hindi grammar के, वो सारे पुराने पेपर से लिए हुए हैं। तो आपको सुबह आठ बजे hindi pedagogy के पंद्रह क्वेश्चन और शाम को पंद्रह बीस क्वेश्चन हिंदी के, तो आपका हिंदी का तीस नंबर का mp tet का यहाँ से पूरा हो जाएगा। और डेली मैं आपको पंद्रह क्वेश्चन MATHS pedagogy के भी पढ़ा रहा हूँ सुबह आठ बजे। तो आप पुराने वीडियो अगर नहीं देखें तो वो एक बार देख लें। और आज पढ़ते हैं अपना थर्टी वन से। हमारा आज का क्वेश्चन है थर्टी वन से, मूल्यांकन किया जाता है। आपको कॉपी पेन लेकर बैठना है और आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि वीडियो कैसा लगा और आपके पंद्रह में से कितने नंबर आए। तो हमारा क्वेश्चन, मूल्यांकन किया जाता है उपलब्धि की जांच कराने के लिए, अस्पष्ट अवधारणाओं को पता लगाने के लिए, कक्षाओं में पदोन्नति के लिए या प्रतियोगिताओं की भावना जागृत करने के लिए। बताएं मूल्यांकन किया जाता है। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, उपलब्धि की जांच कराने के लिए। मूल्यांकन किसके लिए किया जाता है? तो मूल्यांकन किया जाता है उपलब्धि की जांच कराने के लिए। अगला क्वेश्चन है ये, अधिक गणित जानने के लिए यह, देखो थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है यहाँ, पूरा देखो, अधिक गणित जानने के लिए, जानने के लिए यह जानना अधिक उपयोगी है, यह जानना अधिक उपयोगी है कि गणितीकरण कैसे किया जाए। यह कथन किसने दिया था? अधिक गणित जानने के लिए यह जान, जानना अधिक उपयोगी है कि गणितीकरण कैसे किया जाए। यह कथन किसका है? डेविड का, मिलर का, पोलिया का, पोलिया वेन हाई का या वाइगोत्स्की था? तो ये कहा था डेविड ने। इन, इसका पूरा नाम है डेविड हिलर। डेविड हिलर ने कहा था कि अधिक गणित जानने की अपेक्षा यह जानना अधिक उपयोगी होगा कि गणितीकरण कैसे किया जाए। यह कहा था डेविड हिलर ने। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। थर्टी थ्री, ये लीजिए, शिक्षण, ये सारे क्वेश्चन में पुराने पेपर से लिए हुए हैं, आपकी एग्ज़ाम में आए हुए हैं, वही क्वेश्चन पढ़ा रहा हूँ मैं आपको। शिक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे शिक्षक के द्वारा संचालित एक प्रक्रिया होती है जिससे विद्यार्थी ज्ञान की प्राप्ति होती है। मतलब शिक्षण एक ऐसी क्रिया है जिसमें शिक्षक के द्वारा, देखो क्या बोल रहा है कि शिक्षण एक ऐसी क्रिया है जिसमें शिक्षक के द्वारा संचालित एक प्रक्रिया होती है जिसे विद्यार्थी ज्ञान प्राप्त की, ज्ञान को प्राप्ति होती है। ये किसने कहा था? वेस्ले, स्किनर, हल या पियाजे? किसने कहा था ये? ये परिभाषा तो आपको रट के जानी पड़ेगी क्योंकि एग्जाम में परिभाषा बहुत आती है। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ये कहा था वेस्ले ने। वेस्ले ने क्या कहा था? शिक्षण एक ऐसी क्रिया है, शिक्षण एक ऐसी क्रिया है जिसमें शिक्षक के द्वारा संचालित एक प्रक्रिया होती है जिसे विद्यार्थी को ज्ञान की प्राप्ति करता है। उस वो कहा था वेस्ले ने। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। ये बताइए ये किसने कहा था? शिक्षक की प्रकृति में कोई बात इतनी बाधक नहीं है। किसकी प्रकृति में? शिक्षक की प्रकृति में कोई बात इतनी बाधक नहीं जितनी अपूर्ण तैयारी, इसलिए शिक्षक को कक्षा में पूर्ण तैयारी के साथ जाना चाहिए। ये यूँ कह रहा है कि शिक्षक की प्रकृति में कोई बात इतनी बाधक नहीं जितनी है अपूर्ण तैयारी, इसलिए अगर शिक्षक को क्लास में जाना चाहिए तो उसकी पूरी तैयारी के साथ जाना चाहिए। ये किसने कहा था? डेविस ने, चोमस्की ने, स्किनर ने या इनमें से कोई नहीं? बताइए किसने कहा था? तो ये भी कहा था डेविस ने। डेविस ने कहा था कि शिक्षक की प्रकृति में कोई बात इतनी बाधक नहीं है जितनी अपूर्ण तैयारी, इसलिए शिक्षक को कक्षा में पूर्ण तैयारी के साथ जाना चाहिए। ये कहा था डेविस ने। अगला क्वेश्चन है, ये बताएँ, शिक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक कम परिपक्व व्यक्ति अधिक परिपक्व व्यक्ति के संपर्क में आता है। और देखो, शिक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जिस जिसमें एक कम परिपक्व व्यक्ति एक अधिक परिपक्व व्यक्ति के संपर्क में आता है और अधिक परिपक्व व्यक्ति कम परिपक्व व्यक्ति के संपर्क में की व्यवस्था करता है। ये किसने कहा था? मॉरिसन, थॉर्नडाइक, पावलोव या इनमें से कोई नहीं? बताएं। एक मिनट, ये बंद हो। तो ये कहा था हमारे मॉरिसन जी ने। मॉरिसन ने क्या कहा था कि शिक्षण एक शिक्षण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक कम परिपक्व व्यक्ति अधिक परिपक्व व्यक्ति के संपर्क में आता है और अधिक परिपक्व व्यक्ति कम परिपक्व व्यक्ति के विकास की व्यवस्था करता है। यह कहा था हमारे मॉरिसन ने। अगला क्वेश्चन है, उद्देश्य के आधार पर शिक्षण के कितने प्रकार होते हैं? एक, दो, तीन या इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उद्देश्य के आधार पर शिक्षण के तीन प्रकार होते हैं। ये कहा था ब्लूम ने। किसने कहा था? ये लो, ब्लूम ने कहा था कि उद्देश्य के अनुसार शिक्षण के तीन प्रकार होते हैं, ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक। आपसे पूछ ले कि उद्देश्य के आधार पर शिक्षण के कितने प्रकार होते हैं, तो आपको बताना तीन। और आपसे पूछ ले कि ब्लूम ने उद्देश्यों के आधार पर शिक्षण के कितने प्रकार बताए, तो आपको बताना तीन, ज्ञानात्मक, भावात्मक या क्रियात्मक। आपसे कौन सा भी क्वेश्चन पूछ ले तो आपको बताना है। आपसे पूछ ले कि उद्देश्यों के आधार पर शिक्षण के कितने प्रकार किसने दिए, तो ये दिए थे ब्लूम ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्न में से एक आदर्श मूल्यांकन के गुण हैं। मतलब एक आदर्श मूल्यांकन के गुण कौन से होना चाहिए? विश्वसनीयता, निश्चितता, वैधता या ये सभी। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यह सभी। एक आदर्श मूल्यांकन के गुण होने चाहिए, एक विश्वसनीय विश्वास होना चाहिए, निश्चितता होनी चाहिए और वैधता होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है थर्टी एट, ये बताएं, एक शिक्षण गणित के संप्रतियों को सिखाने हेतु खोज परख उपागम का उपयोग करता है। एक शिक्षण गणित के संप्रतियों को सिखाने हेतु खोज परख उपागम का उपयोग करता है। विद्यार्थियों की व्यवहारिक क्षमताओं का उपयोग करती हैं। क्या करती हैं बताएं? विद्यार्थियों में व्यवहारिक क्षमता के विकास के लिए, एक निश्चित प्रकार की सोच को तार्किक विकास के विकसित करने के लिए, गणित शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्य की प्राप्ति के लिए या इनमें से कोई नहीं। देखो, गणित pedagogy और hindi pedagogy के ऐसा विषय हैं जिसमें क्वेश्चन आपको सारे एक जैसे ही लगेंगे, इनमें समझाने जैसा कुछ भी नहीं है। इसलिए आपको इतने दो दो हज़ार क्वेश्चन दोनों के करा रहे हैं कि आपके एग्जाम में इसमें से ही आ जाए। हम सारे ओल्ड पेपर से ही करा रहे हैं, इसलिए आपको पढ़ाना ज़रूरी है। बताएं इसका आंसर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, विद्यार्थियों में व्यवहारिक क्षमता के विकास के लिए। अगला क्वेश्चन है थर्टी नाइन, ये बताएं, गणित में गणना करते संबंधी कौशलों को किसके द्वारा बढ़ाया जाता है? अपन गणित में गणना करते हैं उनसे संबंधित कौशल किसके द्वारा बनाया बढ़ाया जाता है? कक्षा में अभ्यास हेतु क्रियाशील गतिविधियों का आयोजन करके, संकल्पना और प्रतिक्रियाओं को स्पष्ट करने के बाद अधिक से अधिक अभ्यास करके, केवल संकल्पनाओं का ज्ञान देकर या केवल एल्गोरिथम का वर्णन करके बताएं। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, संकल्पना और प्रक्रियाओं को स्पष्ट करने के बाद अधिक से अधिक अभ्यास करके। गणित में गणना करने संबंधी कौशलों का किसके द्वारा बढ़ाया जाता है? तो संकल्पना और प्रक्रिया प्रक्रियाओं को स्पष्ट करने के बाद अधिक से अधिक उनका अभ्यास कराना। ये बताएं चालीसवां, गणित कौमुदी की किसकी रचना है? बताएं। गणित, ये तो आप ये भी याद रखना, गणित कौमुदी की किसकी रचना है? नारायण पंडित, सुदर्शन, भास्कराचार्य या इनमें से कोई नहीं? बताएं।
तो हमारे आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गणित कौमुदी की लिखी थी नारायण पंडित ने। किसने? नारायण पंडित ने। तो आपसे पूछ ले गणित कौमुदी किसकी रचना है, तो ये है हमारे नारायण पंडित की। अगला क्वेश्चन है, द्विघात समीकरण का हल ज्ञात करने की विधि बताने वाले भारतीय गणितज्ञ कौन थे? मतलब किसने द्विघात समीकरण का हल बता, हल ज्ञात करने की विधि बताई? श्रीधराचार्य, रामानुजन, भास्कराचार्य या इनमें से कोई नहीं, बताएं। तो ये हमारे भास्कराचार्य जी ने बताई थी द्विघात समीकरण हल करने और ज्ञात करने की विधि बताई थी भास्कराचार्य ने। ये आपको बताना है, ये लीजिए, ये आपके लिए है। ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि आर्यभट्ट प्रथम कहाँ के निवासी थे? पटना के, झारखंड के, उत्तर प्रदेश के या इनमें से कोई नहीं। ये मैंने आर्यभट्ट प्रथम पूछा है आपसे, आर्यभट्ट द्वितीय भी होते हैं, तो आपको आर्यभट्ट प्रथम और आर्यभट्ट द्वितीय दोनों के बारे में बताना है कि आर्यभट्ट प्रथम कहाँ के थे और आर्यभट्ट द्वितीय कहाँ के थे। आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। आज का अगला क्वेश्चन है 43, महासिद्धांत नामक ग्रंथ। एक और ग्रंथ है, कौन सा? महासिद्धांत नामक ग्रंथ किसने लिखा? आर्यभट्ट प्रथम ने, आर्यभट्ट द्वितीय ने, भास्कराचार्य ने या इनमें से कोई नहीं। महा, महासिद्धांत, महाग्रंथ सिद्धांत किसने लिखा? तो ये लिखा था आर्यभट्ट द्वितीय ने महासिद्धांत नामक ग्रंथ। महासिद्धांत नामक ग्रंथ लिखा था आर्यभट्ट द्वितीय ने। ये सारे क्वेश्चन आपको याद रखने हैं। ये लीजिए, बहुत ही आईएमपी क्वेश्चन है। लीलावती नामक गणित की पुस्तक किसने लिखी है? तो आपने लगा ही दिया होगा भास्कराचार्य प्रथम, सॉरी देखो यहाँ प्रथम कौन है? भास्कराचार्य। भास्कराचार्य द्वितीय, आर्यभट्ट प्रथम या आर्यभट्ट द्वितीय, बताएं किसने लिखी थी लीलावती नामक पुस्तक? तो लीलावती नामक पुस्तक लिखी थी भास्कराचार्य द्वितीय ने, ये प्रथम नहीं है, भास्कराचार्य द्वितीय ने लीलावती नामक गणित की पुस्तक लिखी थी। ये बताएं। अगला क्वेश्चन आज का आखिरी क्वेश्चन है, एक अच्छे मूल्यांकन की विधि है जिसमें देखा जाए बालक के व्यवहार में परिवर्तन करने की विधि, शिक्षण विधि की व्यवस्था से संबंधित, पाठ्यपुस्तक से संबंधित या उपयुक्त सभी। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बालक के व्यवहार में परिवर्तन करने की विधि। एक अच्छे मूल्यांकन की विधि वह है जिसमें क्या देखा जाए, जिसमें बालक के व्यवहार में परिवर्तन करने की विधि। ये मैंने आपको आज तीसरा चैप्टर वाइज तीसरा वीडियो है गणित PEDAGOgy का। इससे पहले मैंने आपको एक बत्तीस वीडियो बना चुका हूँ गणित PEDAGOgy का। अगर आपने नहीं देखे तो आप वहाँ लेयर थ्री एजुकेशन पर जाके देख लीजिए, या आप इस नंबर पर मैसेज कर देना, मैं आपको क्लासेस सेंड कर दूँगा। Nine seven five three seven four double nine eight six, इस नंबर पर nine seven five three seven four double nine eight six, एक बार और लिख देता हूँ, nine seven five three seven four double nine eight six, इस नंबर पर आप मैसेज कर देना। तो आपको अगर ऑनलाइन क्लासेस चाहिए तो उसके बारे में भी हम डिटेल दे देंगे। हमारी सीडीपी की क्लास चलती है, मैथ्स की क्लास चल रही है, इंग्लिश की क्लास चल रही है और सारे सब्जेक्ट के नोट्स भी प्रोवाइड हो रहे हैं। तो अगर आपको सा mp tet की अच्छे से तैयारी करनी है तो आप इस नंबर पर मैसेज कर देना, तो मैं आपको पूरी जानकारी दे दूँगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लेयर थ्री एकेडमी में। और आज मैं आपके लिए गणित PEDAGOgy का एक मॉक टेस्ट लेकर आया हूँ। इससे पहले मैंने आपको थर्टी थ्री मॉक टेस्ट करा दिए हैं। अगर किसी ने के पास लिंक नहीं हो या वीडियो नहीं आया है तो वो एक बार मैसेज कर देना, तो मैं आपको ग्रुप में सेंड कर दूंगा। ठीक है, आप इस नंबर पर nine seven five three seven four double nine eight six इस पर आप मैसेज कर देना, तो मैं आपको लिंक सेंड कर दूंगा। मैंने आपको गणित PEDAGOgy की थर्टी फोर क्लासेस, आज थर्टी फोर क्लासेस है, थर्टी थ्री क्लासेस बना दी है। इसके बाद मैंने आपको hindi pedagogy की क्लास सेंड कर दी थी, वो भी मैंने आपको थर्टी थ्री क्लासें हो गई है। hindi grammar की हो गई, hindi pedagogy की हो गई, सारी क्लासें मैंने आपको लिंक एक एक सेंड कर दी। अगर किसी के पास नहीं है तो एक बार मैसेज कर देना। आज मैं आपके लिए चैप्टर वाइज क्वेश्चन चल रहे हैं, एक हज़ार क्वेश्चन की सीरीज चल रही है, जिसमें मैंने आपको ये सारे क्वेश्चन करा चुका हूँ। ये सारे क्वेश्चन हो चुके हैं। पैंतालीस जो अपनी mock test chapter wise series चल रही है उसमें पैंतालीस क्वेश्चन करा चुका हूँ। आज छियालीस फोर्टी सिक्स। आपको एक कॉपी पेन लेकर बैठना है और आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि आपके पंद्रह में से कितने सही हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो भी कमेंट करना है और अच्छा नहीं लगे तो भी एक बार कमेंट करके बताना है। तो अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट करिए कि वीडियो अच्छा है, तो हमका हो, हमको क्या होता है कि उससे हौसला बढ़ता है, हम आपके सारे मैसेज पढ़ते हैं। इसलिए आप अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करें, और अगर आपको बोल अच्छा नहीं लगे तो एक बार कमेंट में बता देना, तो मैं आपके लिए वीडियो अगर आपको अच्छा नहीं लगे तो उसमें भी कोई बात नहीं, ठीक है। तो आज चलते हैं अपने फोर्टी सिक्स क्वेश्चन पर। गणित शिक्षा, देखो मैं आपके लिए mp tet और CTET के लिए इतने क्वेश्चन करवा दूंगा आपके अभी एग्ज़ाम के लिए।
तो एक हज़ार क्वेश्चन इसके रहेंगे आपके hindi pedagogy के और एक हज़ार क्वेश्चन गणित pedagogy के रहेंगे। और एक हज़ार क्वेश्चन में आपको मिक्स क्वेश्चन की जो सीरीज चल रही है वो करा दूंगा, इससे बाहर आपके कुछ भी नहीं जाएगा mp tet में। आपके पंद्रह नंबर गणित pedagogy के हो जाएंगे और तीस नंबर हिंदी के हो जाएंगे। पैंतालीस नंबर के वीडियो में आपको कवर करवा दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। हमारा पहला क्वेश्चन है, गणित विषय का सबसे अधिक संबंध किससे होता है? बताएं, नागरिक शास्त्र से, भूगोल से, समाजशास्त्र से या विज्ञान से? तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, गणित विषय का सबसे अधिक संबंध होता है विज्ञान से। हमने इससे पहले एक क्वेश्चन पढ़ा था, ये एक अच्छे मूल्यांकन की विधि, इसके बाद 46 से आज चालू हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इससे पहले मैंने आपको मिक्स क्वेश्चन करा दिए थे 500, उसकी लिंक मैं आपको सेंड कर दूंगा। अगला क्वेश्चन है, शैक्षिक माध्यम का चयन करते समय सर्वाधिक आवश्यक क्या है? प्राप्त उद्देश्यों का ध्यान रखना, माध्यम की उपलब्धता का ध्यान रखना, छात्रों के स्तर का स्तर का ध्यान रखना और एक मिनट, और चौथा ऑप्शन कक्षा के आधार का ध्यान रखना। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, शैक्षिक माध्यम का चयन करते समय हमें सबसे सर्वाधिक आवश्यक है जितने भी प्राप्त उद्देश्यों उनका ध्यान रखना। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर होगा। 48, ये आज ऐसे क्वेश्चन लेकर आया हूँ आपके 15 में से 15 ही सही हो जाएंगे, इसलिए आज इतने अच्छे क्वेश्चन हैं। चाक बोर्ड का किस प्रकार के शिक्षण पर साधन के रूप में वर्गीकृत होता है? जो चाक बोर्ड है ना, जो अपन चाक पे लिखते हैं वो बोर्ड, उसका किस प्रकार के शिक्षण के साधन के रूप में वर्गीकृत होता है? क्या वो दृश्य सामग्री है, श्रव्य है, न न तो दृश्य न श्रव्य है, इनमें से कोई नहीं। तो वो चाक बोर्ड कौन सी सामग्री है? तो ऑप्शन नंबर ए, ये है दृश्य सामग्री। कौन सी सामग्री है? दृश्य, ऑप्शन नंबर ए। 49, कौन कक्षा शिक्षण में सबसे अधिक प्रचलित साधन है? मतलब कक्षा जो शिक्षण में सबसे अधिक प्रचलित साधन क्या है? श्यामपट्ट, बुलेटिन बोर्ड, फ्लैश कार्ड या वर्णन? बताएं। तो शिक्षण में सबसे अधिक प्रचलित तो ये आप सबको पता होगा ऑप्शन नंबर ए, श्यामपट्ट। श्यामपट्ट किसको बोलते हैं? ब्लैक बोर्ड को। जो ब्लैक बोर्ड होता है ना, उसको बोलते हैं अपन श्यामपट्ट। तो कक्षा शिक्षण में सबसे अधिक प्रचलित साधन है ऑप्शन नंबर ए। पचासवां क्वेश्चन है, विद्यालयियों के लिए आवश्यक समाचार सूचना प्राप्त है, जहाँ विद्यार्थी हैं उनके लिए समाचार सूचना किससे प्राप्त होती है? बताएं। फिल्मों से, बुलेटिन बोर्ड से, चार्ट से या ब्लैक बोर्ड से? बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर मैं ही बता देता हूँ, बुलेटिन बोर्ड से। विद्यार्थियों के लिए आवश्यक समाचार सूचना प्राप्त होती है बुलेटिन बोर्ड द्वारा, ऑप्शन नंबर बी।
ये बताएं, बराहमिहिर के प्रमुख ग्रंथ कौन सा? बराहमिहिर के प्रमुख ग्रंथ पंच सिद्धांत का प्रकाशन कहाँ हुआ था, कौन से ईस्वी में हुआ था? बराहमिहिर की पंच सिद्धांत का प्रकाशन 506 ईस्वी पूर्व, 581 ईस्वी में, 582 ईस्वी में या 507 ईस्वी में? तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 506 ईस्वी में बराहमिहिर की प्रमुख ग्रंथ पंच सिद्धांत का प्रकाशन हुआ था। अगला क्वेश्चन है, श्रीधराचार्य की प्रमुख ग्रंथ गणित सार श्लोक की संख्या कितनी है? 400, 500, 600 या 300? अगर आप सबने पढ़ी हो श्रीधराचार्य के प्रमुख ग्रंथ गणित सार श्लोक की संख्या है ऑप्शन नंबर ए 300। गणित सार संग्रह। श्रीधराचार्य की प्रमुख पुस्तक कौन सी है अगर आपसे पूछ ले तो श्रीधराचार्य की प्रमुख ग्रंथ गणित सार, और इसमें श्लोकों की संख्या कितनी है तो इसमें 300 श्लोक है। कितने? 300। अगला क्वेश्चन है 553, ये बताएं श्रीनिवास रामानुजन का जन्म किस राज्य में हुआ था और किस सन में हुआ था? बताएं। श्रीनिवास रामानुजन का जन्म तमिलनाडु अठारह सौ सत्तासी, कर्नाटक अठारह सौ बयासी, एक मिनट ये हिंदी में लिखा गया तो अठारह सौ बयासी ईस्वी में, ईस्वी ध्यान रखना इनके पीछे ईस्वी लग देती पहले, केरल 1800 में और गोवा अठारह सौ चौरासी में। बताएं। तो श्रीनिवास रामानुजन का जन्म हुआ था तमिलनाडु में अठारह सौ सत्तासी, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर होगा। 54, सारा विज्ञान, सारा वैज्ञानिक ज्ञान कौन सा? सारा वैज्ञानिक ज्ञान जो गणित के बिना झूठा है, यह किसने कह दिया था कि जितना भी वैज्ञानिक ज्ञान है ना वो गणित के बिना झूठा ही है? कमेंट महोदय, भास्कराचार्य, श्रीधराचार्य या इनमें से कोई नहीं। तो ये हमारे कहा था ऑप्शन नंबर एक कमेंट महोदय। किसने कहा था? कमेंट महोदय। तो देखो सारा वैज्ञानिक ज्ञान जो गणित के बिना झूठा है, यह कमेंट किसने किया था? तो कमेंट महोदय ने कमेंट किया था कि यह सारा वैज्ञानिक ज्ञान जो गणित के बिना झूठा है। अगला क्वेश्चन ये ले, ये लीजिए सर, बताइए गणित एक भौतिक विज्ञान का एक आवश्यक उपकरण है, यह किसने कहा था? मतलब गणित एक जो भौतिक विज्ञान है उसका एक आवश्यक उपकरण है, यह कहा था भास्कराचार्य, श्रीधराचार्य, बोयलाट या इनमें से कोई नहीं। बताएं यह किसने कहा था कि गणित एक भौतिक विज्ञान का एक आवश्यक उपकरण है?
तो ये कहा था हमारे बॉयलार्ट ने, ये इन्होंने बाय बाय किया था। क्या किया था? बाय किया था कि गणित एक भौतिक विज्ञान का एक आवश्यक उपकरण है। बाय मतलब गणित एक भौतिक विज्ञान का एक आवश्यक उपकरण, इन्होंने बाय मतलब इन्होंने खरीदा था। किसने? बायलार्ट ने। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर होगा। ये बताएं 56 गणित श्रेष्ठ विषयों में से उपयोगी हैं। मतलब ये भी किसने कहा था गणित है ना श्रेष्ठ विषयों में से सबसे उपयोगी कौन सी है? तो गणित। प्लेटो, भास्कराचार्य, आर्यभट्ट प्रथम या आर्यभट्ट, बताएं। तो ये कहा था हमारे प्लेटो जी ने। प्लेटो ने कहा था कि गणित श्रेष्ठ विषयों के लिए उपयोगी, मतलब जितने भी गणित है वो सबसे ज़्यादा उपयोगी ये है, प्लेटो ने कहा था। 57 मैंने आपको इसलिए आज परिभाषा करे, परिभाषा बहुत आती है ना एग्जाम में, तो ले लीजिए। गणित वह परिभाषा है जिसमें ये लो, इन्होंने तो एक और नई बात कह दी कि गणित वह परिभाषा है जिसमें परमेश्वर ने संपूर्ण जगत और ब्रह्मांड को लिखा है। और बाप रे बाप, ये किसने लिख दिया संपूर्ण जगत और ब्रह्मांड को? गैलीलियो ने, भास्कराचार्य ने, प्लेटो ने, या इनमें से कोई नहीं। तो प्लेटो ने तो ये कहा था भाई, क्या कहा था कि गणित श्रेष्ठ विषयों में से उपयोगी है, जितने भी गणित है वो श्रेष्ठ विषयों में से उपयोगी, ये तो कहा था प्लेटो ने। तो ये कहा था हमारे गैलीलियो साहब ने। गैलीलियो साहब ने क्या कहा था कि गणित वह परिभाषा जिसमें परमेश्वर ने संपूर्ण ब्रह्मांड को लिख दिया, मतलब इन गैलीलियो ने गैलीलियो ने कहा था कि परमेश्वर ने संपूर्ण जगत और ब्रह्मांड को लिख दिया। 58 ये बताएं, क्या विज्ञान, गणित, पत्रिका, चित्रकारी आदि में रुचि, सब चीज़ों में रुचि रखने वाला आदमी छात्र कैसा होता है? मंद बुद्धि, प्रखर बुद्धि, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो ये इन सभी में प्रखर बुद्धि आएगा। विज्ञान का भी ज्ञान है, गणित भी, हिंदी भी, जीके भी, सब कुछ आता है, तो वो सबसे ज़्यादा रुचि लेता है तो उसे कहते हैं प्रखर बुद्धि। 59 बताएं, ये लीजिए, बीज गणित में संकेत के रूप में अक्षरों को चुनाव का दूसरा नाम क्या है? जो बीज गणित में जो संकेत है उनके अक्षरों में उनके चुनाव करते हैं उसका दूसरा नाम बीज, अंक, संख्या, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बीज। आज का आखिरी क्वेश्चन ये लीजिए, ये बताएं, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ पचास या उन्नीस सौ बावन, बताएं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरपन में। कितने में? उन्नीस सौ तिरपन में। आज आपके लिए एक टेस्ट सीरीज चालू हुई है जिसमें mp tet के लिए एक टेस्ट सीरीज चालू हुई है। आपको उसके लिए तीन सौ रुपये का पेमेंट करना रहेगा।
तो उसमें आपको 150 नंबर का एक पेपर मिलेगा। 150 क्वेश्चन रहेंगे जो आपके MP TET C TET exam में जो पूरा पेपर आता है ना, वैसा का वैसा पेपर रहेगा, वो आपको ऑनलाइन देना रहेगा। 150 नंबर का आएगा और उसमें आपको मार्क्स भी मिलेंगे कि आपके इतने सही हुए हैं, ठीक है। तो अगर आप किसी को भी परचेस करना है तो उसकी लिंक हम यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे देंगे, तो वहाँ पे आप देख लेना, या आप मैसेज, और हमारी ऑनलाइन क्लासें भी चल रही हैं, उसके लिए आपको क्लासें लेना है तो आप इस नंबर पर मैसेज कर देना, nine seven five three seven four double nine eight six. आप इस नंबर पर मैसेज कर देना तो हम आपको पूरी जानकारी दे देंगे। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लेयर थ्री एकेडमी में। और आज मैं आपका MATHS PEDAGOGY का मॉक टेस्ट नंबर 35 लेकर आया हूँ। उससे पहले मैंने आपको 34 क्लासें करा चुका हूँ, अगर किसी ने नहीं देखा है तो वो लेयर थ्री एजुकेशन की प्लेलिस्ट में जाकर देख लें। आज फिर आपको कॉपी पेन लेकर बैठना है और आपके 15 में से कितने नंबर आ रहे हैं वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। हमारा पहला क्वेश्चन है, ये बताएं, गणित की उन्नति के साथ, किसकी उन्नति के साथ? गणित की उन्नति के साथ देश की उन्नति का भी घनिष्ठ संबंध है। यह किसने कहा था? हिटलर, नेपोलियन, नेहरू और रामानुजन। बताएं, गणित की उन्नति के साथ देश की उन्नति का भी घनिष्ठ संबंध है, ये कहा था हमारे नेपोलियन ने। किसने कहा था? नेपोलियन ने। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। आपको 15 में से कितने नंबर आ रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। अगला क्वेश्चन है, ये बताएं, गणित शिक्षण की समस्याओं को दूर करने के लिए, गणित शिक्षण की समस्याओं को दूर करने के लिए एक अध्यापक को निम्न में से कौन सी अध्यापक क्रिया अपनानी चाहिए? बताएं। समस्या प्रस्तुत करना, छात्र क्रिया को सही दिशा देना, छात्रों का मूल्यांकन करना या यह सभी। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यह सभी। गणित शिक्षण की समस्याओं को दूर करने के लिए एक अध्यापक को समस्या भी प्रस्तुत करना चाहिए, छात्र क्रिया को सही दिशा देना चाहिए, छात्रों का मूल्यांकन करना चाहिए, यह सभी इसके लिए उपयुक्त होगा। अगला क्वेश्चन है, गणित का भौतिक से संबंध कहलाएगा गुणांक, पारस्परिक, एकिक और इनमें से कोई नहीं। ये सारे पुराने पेपर से लिए हुए हैं क्वेश्चन है। मैं आपको जितने भी वीडियो कराता हूँ वो सब पुराने एग्जाम से लिए हुए क्वेश्चन ही हैं। गणित का भौतिकी से संबंध कहलाएगा गुणांक, पारस्परिक, एकिक या इनमें से कोई नहीं। तो हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। गणित का भौतिकी से संबंध क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा गुणांक। अगला क्वेश्चन बताएं, वृत्त की परिधि ज्ञात करने के लिए आप गणित की किस शिक्षण विधि का प्रयोग करेंगे? संश्लेषण विधि, आगमन विधि, निगमन विधि या प्रयोगशाला विधि। बताएं, वृत्त की परिधि ज्ञात करने के लिए आप गणित की किस शिक्षण विधि का प्रयोग करेंगे?
तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, निगमन विधि का। वृत्त की परिधि ज्ञात करने के लिए हम गणित में निगमन विधि का प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन है, जिस क्रिया में यह पता लगाया जाता है कि बालक, कौन सी क्रिया, जिस क्रिया में यह पता लगाया जाता है कि बालक गणित के किस क्षेत्र में कमजोर रखता है, यह क्रिया क्या कहलाती है? मतलब जिस क्रिया से यह पता लगाया जाता है कि बालक गणित में किस जगह कमजोर है, तो यह क्रिया क्या कहलाती है? लिखित कार्य है, मौखिक कार्य है, उपचारात्मक कार्य है या निदानात्मक कार्य है? बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो हमारा कार्य है निदानात्मक करना। इसका आंसर क्या होगा? निदानात्मक करना। क्वेश्चन था कि जिस क्रिया में यह पता लगाया जाता है कि बालक गणित के किस क्षेत्र में कमजोर होता है, तो उसे कहते हैं हम निदानात्मक क्रिया। अगला क्वेश्चन है, व्यवहारिक गणित का अंग नहीं है। इन चारों में से कौन व्यवहारिक गणित में काम नहीं आता? समय, काम, मजदूरी की गणना करना, ये व्यवहारिक गणित है। खेल खलियान के क्षेत्र माफ करना, ये भी गणित है। डाक टिकट का लेखा रखना, ये भी गणित है। ज्यामिति प्रमेय को हल करना, यह व्यवहारिक गणित नहीं है, यह रोज़ रोज़ कार्य में नहीं की जाती है। व्यवहारिक गणित, समय, काम, मजदूरी की गणना करना व्यवहारिक गणित, खेल खलियान व्यवहारिक गणित, डाक टिकट व्यवहारिक गणित, पर ज्यामिति व्यवहारिक गणित का अंग नहीं है। अगला क्वेश्चन बताएं, राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा 2005 पर बल देता है। गणित चयनित शिक्षार्थियों को पढ़ाया जाएगा। गणित में सफलता प्रत्येक बच्चों के लिए आवश्यक है। शिक्षार्थियों के तार्किक गणितीय योग्यताओं के लिए पहले उनकी परीक्षा होनी चाहिए। और चौथा है, निम्न उपलब्धि कार्यकर्ताओं के लिए गणित पाठ्य चर्चा अलग होगी। इसका सही आंसर बताएं क्या होगा। तो राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा 2005 बल देती है कि गणित में सफलता प्रत्येक बच्चों के लिए आवश्यक है। ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन बताएं, ये बताएं, दीपक कक्षा पाँचवीं में पढ़ता है। किसमें पढ़ता है दीपक? कक्षा पाँचवीं में पढ़ता है। वह विभिन्न प्रकार के त्रिभुजों को भिन्न भिन्न श्रेणियों में वर्गीकृत कर सकता है। दीपक कक्षा पाँचवीं में पढ़ता है और वह विभिन्न प्रकार के त्रिभुजों को भिन्न भिन्न श्रेणियों में वर्गीकृत कर सकता है, लेकिन त्रिभुज में तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। उसको ये भी पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ डिग्री अस्सी डिग्री होता है। इसके अमूर्त प्रमाण को वह समझने में उसे कठिनाई होती है। मतलब दीपक कक्षा पाँचवीं में पढ़ता है, वह विभिन्न प्रकार के त्रिभुजों को भिन्न भिन्न श्रेणियों में भी वर्गीकृत कर सकता है और उससे पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। इसके अमूर्त प्रमाण को समझने में उसे बहुत ही कठिनाई होती है। तो पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार दीपक कौन से चरण में ये सब करता है, पर वह उसे समझ, उसका प्रमाण सिद्ध करने में उसे बहुत ही कठिनाई होती है। तो वह पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में है, दूसरा है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में या संवेदिक गतिक अवस्था में। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। एक मिनट, तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। आपको कमेंट बॉक्स में इन चारों का पूर्व संक्रियात्मक अवस्था किसे कहते हैं, मूर्त संक्रियात्मक, औपचारिक, तो संवेदी प्रेरक अवस्था, इनका कितने कितने वो टाइम ड्यूरेशन रहता है, वो चारों आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। संवेदी प्रेरक, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था किसे कहते हैं, मूर्त, इन चारों का आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बी। तो वो क्या कह रहा है कि वो सारा मतलब दीपक कक्षा पाँचवीं में पढ़ता है, वह विभिन्न प्रकार के त्रिभुजों को वर्गीकृत कर सकता है, त्रिभुजों के तीनों कोणों का योग भी याद है, पर उसको है ना उसका प्रमाण समझने में उसे बहुत ही कठिनाई हो रही है। तो वो कौन सी समस्या में है? तो वो है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। अगला क्वेश्चन है, कक्षा दूसरे के शिक्षार्थियों को सरल आकृति उसके लंबे और किनारों से परिचित कराने का सबसे उत्तम उपकरण कौन सा है? श्यामपट्ट का तल, जियो बोर्ड, थ्री डी सोल्डिस के नेट या क्यूब्स। तो हमारा आंसर होगा option number B, geo board. कक्षा दूसरे के शिक्षार्थियों को सरल आकृति एवं उसके लंबे और किनारों से परिचित कराने का सबसे उत्तम उपकरण है जियो बोर्ड के द्वारा। अगला क्वेश्चन है दसवां, ये बताएं, शिक्षण की एक विधि जिसमें विद्यार्थी स्वयं अन्वेषक के रूप में कार्य करता है तथा समस्याओं का समाधान करता है। बताएं इसका आंसर क्या होगा। शिक्षण की एक विधि जिससे विद्यार्थी स्वयं अन्वेषक के रूप में कार्य करता है तथा समस्याओं का समाधान करता है, उसे आगमन विधि, निगमन विधि, योजना विधि या अनुसंधान विधि, क्या कहेंगे बताएं। तो हमारा आंसर होगा अनुसंधान विधि, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, कक्षा में अधिगम की गतिविधि आयोजित करने में अत्यंत प्रभावशाली कारक निम्न में से कौन सा है? अभिप्रेरणा, अनुशासन, पाठ्य विवरण या श्रव्य दृश्य सहायक सामग्री। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। आपको लग रहा होगा ये तो ऊटपटांग, पर hindi pedagogy और MATHs pedagogy एक ऐसा सब्जेक्ट है जो समझाने का कोई भी नहीं है इसमें कोई, इसमें आपको एम सी क्यूज ही लगाने पड़ते हैं। मैंने आपको इसीलिए एक हज़ार सीरीज की कंटिन्यू सीरीज लेकर आया हूँ दोनों में, जिसमें मैंने आपको पैंतीस वीडियो करा चुका हूँ, एक में पंद्रह क्वेश्चन है। अगर किसी को इन हिंदी और इन सारे की प्लेलिस्ट नहीं मिली है तो वो इस नंबर पर मैसेज कर देना nine seven five three seven four double nine eight six, तो मैं उनको प्लेलिस्ट सेंड कर दूँगा। और यहाँ की जितनी भी ऑनलाइन क्लासें चल रही हैं हमारी, एक मॉर्निंग में एक मैथ्स की विनोद सर की ऑनलाइन क्लास चल रही है, एक सोनाली मैम जो पढ़ाते हैं उनकी भी ऑनलाइन क्लास चल रही है, एक श्याम सर की क्लास चल रही है। अगर आप इन सब की क्लासों की जानकारी चाहिए तो आप अभी जो नंबर दिए हैं इस नंबर पर एक मैसेज कर देना, nine seven five three seven four double nine eight six, तो हम आपको आप पूरी जानकारी दे देंगे। हमारे पास mp tet का एक डेढ़ सौ नंबर का जो पेपर होता है उसकी भी एक क्ला ऑनलाइन क्लास से चली है, जिसमें आपको एक डेढ़ सौ नंबर का डेली पेपर मिलेगा और, और आपका प्राइस और हम आपको सब कुछ बता देंगे। हमारा क्वेश्चन है, कक्षा में अधिगम की गतिविधि आयोजित करने में अत्यंत प्रभावशाली कारक निम्न में से कौन सा है? बताएं इसका सही आंसर। तो इसका सही आंसर है अभिप्रेरणा, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, गणित शिक्षण की विधि जो छोटे कक्षाओं को पढ़ाने के लिए उपयुक्त नहीं है, विश्लेषण विधि, व्याख्यान विधि, प्रयोगशाला विधि या आगमन निगमन विधि। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर होगा गणित शिक्षण की विधि जो छोटे कक्षाओं को पढ़ाने के लिए उपयुक्त नहीं है वो है व्याख्यान विधि, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा 2005 के अनुसार विद्यालय में गणित शिक्षण का संकीर्ण उद्देश्य क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए, रेखीय बीजगणित से संबंधित दैनिक जीवन की समस्याओं की शिक्षा, संख्यात्मक कौशलों का विकास, बीजगणित पढ़ाना या परिकलन एवं मापन को पढ़ाना। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर तेरहवें का। तो राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा रूपरेखा 2005 के अनुसार विद्यालयों में गणित शिक्षण का संकीर्ण उद्देश्य यह है कि संख्यात्मक कौशलों का विकास करना। ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर होगा। ये बताएं, गणित क्या है या उस मानव चिंतन का प्रतिफल है जो अनुभव से स्वतंत्र है तथा अस तथा सत्य के अनुरूप है, यह किसने कहा था? बताएं, गणित क्या है यह उस मानव चिंतन का प्रतिफल है जो अनुभव से स्वतंत्र है, यह कहा था बर्नार्ड शाह ने, स्टिंग्स ने, स्किनर ने या आइंस्टीन ने? तो यह कहा था आइंस्टीन ने, ऑप्शन नंबर डी, कि गणित क्या है यह उस मानव चिंतन का प्रतिफल है, यह कहा था आइंस्टीन ने, आइंस्टीन। अगला क्वेश्चन है, आज का आखिरी क्वेश्चन ये लीजिए, गणित शिक्षण हेतु निम्न में से कौन सबसे उपयुक्त विधि है? सबसे ज़्यादा उपयुक्त विधि कौन सी है? भूमिका निर्वाह विधि, व्याख्यान विधि, पाठ्य पुस्तक विधि या आगमन निगमन विधि। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा। गणित शिक्षण हेतु निम्न में से सबसे उपयुक्त विधि है आगमन निगमन विधि। ये आज के आपके पंद्रह क्वेश्चन हैं। इससे पहले मैंने आपको चौंतीस क्लासेस बना दी हैं। अगर आपको क्लासें नहीं मिली हैं तो आप इस नंबर पर मैसेज कर देना nine seven five three seven four double nine eight six, ठीक है।
और इसके अलावा डेली मॉर्निंग में आपको आठ बजे गणित pedagogy के पंद्रह एम सी क्यूज़ डेली मिलते हैं और hindi pedagogy के पंद्रह एम सी क्यूज़ डेली मिलते हैं। एक दिन गणित का आता है, एक दिन हिंदी का आता है। उसके बाद शाम को डेली छः बजे आपको hindi grammar की क्लास मिलती है। क्योंकि इन दोनों का नोटिफिकेशन कभी जाता नहीं है तो आप एक बार लेयर थ्री एजुकेशन पर जाके क्लासें देख लें। हमारी क्लासें डेली आठ से नौ क्लासें होती है mp tet CTET की। तो अगर आपने एक क्लास नहीं देखी है तो आप सारी क्लासें देख लीजिए। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लेयर थ्री एकेडमी में। और आज मैं आपके लिए मॉक टेस्ट नंबर थर्टी सिक्स लेकर आया हूँ। इससे पहले मैंने आपको मॉक टेस्ट थर्टी फाइव करा दिए हैं, अगर किसी ने भी नहीं देखे हैं वो एक बार प्ले लिस्ट में जाकर देख लेना। आज थर्टी सिक्स है। आज अपन इससे पहले चैप्टर वाइज कर रहे थे, आज दूसरा चैप्टर है पाठ्य चर्चा में गणित का स्थान एवं शिक्षण के उद्देश्य। मैंने इससे पहले एक क्वेश्चन वो करवाया था, उसमें आपके 150 क्वेश्चन करवा दिए हैं। आज चैप्टर चलेगा अपना दूसरा, इसमें आपको मैं डेढ़ सौ क्वेश्चन कराऊंगा। ठीक है, तो आज का दूसरा पार्ट है पाठ्य चर्चा में गणित का स्थान एवं गणित शिक्षण के उद्देश्य। आपको कॉपी पेन लेकर बैठना है और आपको कितने नंबर आ रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना है। ये लीजिए, ये सारे पुराने पेपर से ही लिए हुए हैं मैंने। एनसीएफ 2005 में सर्वाधिक बल दिया गया किस पे? एनसीएफ 2005 में सर्वाधिक बल दिया गया ज्ञान की संरचना पर, अवधारणाओं को रटने पर, कठिन सवालों को हल करने पर या तेजी से गणित करने पर, बताएं। तो एनसीएफ 2005 में सर्वाधिक बल दिया गया था ज्ञान की संरचना पर। किसके संरचना पर? ज्ञान की संरचना पर बल दिया गया। एनसीएफ का राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा प्रारूप, इसका हिंदी है होता है राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा प्रारूप। अगला क्वेश्चन है, चौथी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए अधिक उद्देश्य दिए जाते हैं, मतलब जो चौथी कक्षा में पढ़ते हैं उनके लिए बहुत ही उद्देश्य दिए गए हैं। क्वेश्चन क्या है, विद्यार्थी दशमलव वाले दो संख्याओं की जो कि दशमलव के दो स्थान तक हैं को क्रम में रखते हैं और उनकी तुलना करने की योग्यता करते हैं। अधिगम का उद्देश्य का यह उल्लेख क्या कहलाता है? मतलब चौथी कक्षा का एक विद्यार्थी है जो दशमलव वाली दो संख्याओं की जो दशमलव के स्थान तक हैं उनको क्रम में रखने और उनकी तुलना करने की योग्यता करता है, तो उसका यह अधिगम का उद्देश्य क्या कहलाता है? प्रक्रियात्मक, सुव्यवस्थित, सामाजिक या विषयात्मक, बताएं। तो वह दशमलव के स्थान पर उनको सही करता है तो वो कहलाता है सुव्यवस्थित, वो व्यवस्थित करता है। अगला क्वेश्चन है, गणित की पाठ्यपुस्तक में विभिन्न प्रकरणों में खंड अभ्यास समय को समायोजित करने का उद्देश्य क्या कहलाता है? विद्यार्थियों को आनंद व मस्ती प्रदान करता है, दैनिक जीवन में बदलाव करना, समय का बेहतर सदुपयोग सुनिश्चित करना या विस्तृत अधिगम अवसर प्रदान करना। बताएं, गणित की पाठ्यपुस्तक में विभिन्न प्रकरणों में खंड अभ्यास समग्र मतलब खंड अभ्यास समग्र को समावेशित करने का उद्देश्य क्या कहलाता है? तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, विस्तृत अधिगम अवसर प्रदान करता है। क्या प्रदान करता है? विस्तृत अधिगम अवसर प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है, गणित शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य बच्चों में क्या करता है? तर्कपूर्ण ढंग से सोचने की शक्ति का विकास करता है, रटने की शक्ति का विकास करता है, सूत्र याद करने की क्षमता का विकास करता है या सवाल हल करने की क्षमता का विकास करता है। बताएं, गणित शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य बच्चों में क्या करता है? तो गणित शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य बच्चों में तर्कपूर्ण ढंग से सोचने की शक्ति का विकास करता है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है पांचवा, गणित की भाषा में निम्न में से किसका प्रयोग नहीं किया जाता है? बताएं, गणित की जो भाषा है उसमें निम्न में से किसका प्रयोग नहीं किया जाता है? गणिती, गणित के सूत्रों का, गणितीय संकेतों का, गणित संख्याओं का या इनमें से कोई नहीं। बताएं। तो हमारा आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। गणित की भाषा में निम्न में से किसका प्रयोग नहीं किया जाता है? गणित के सूत्रों का, गणित के संकेतों का या गणित संख्याओं का। तो हमारा ऑप्शन होगा इनमें से कोई नहीं। गणित की भाषा में गणितीय सूत्र, संकेत तथा संख्याओं सभी का प्रयोग किया जाता है। यह सभी सही है, इन सभी का प्रयोग किया जाता है। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, ये बताएं। इससे पहले हमारी एक मॉक टेस्ट सीरीज है ऑनलाइन, जो आपको डेढ़ सौ नंबर का एक पेपर होता है, वो पूरी आपको ऑनलाइन लगानी है। उसके लिए हम आपको तीन सौ रुपये का पे करना रहेगा। उसमें हम आपको एक पेपर डेली देंगे, आपके एक महीने तक के तीस पेपर रहेंगे। आपको एक सौ पचास नंबर के डेली पेपर मिलेगा और उसमें आप आपकी तैयारी देख सकते हैं कैसे तैयारी चल रही है। तो उसके लिए आप इस नंबर पर मैसेज कर देना nine seven five three seven four double nine eight six. तो हम आपको जितने भी क्लासें चलती हैं उसकी पूरी जानकारी दे देंगे और जो भी यहाँ पे वीडियो मिलते हैं उसको भी आपको हम ग्रुप में सेंड कर देंगे। तो उसके लिए आप इस नंबर पर मैसेज कर देना nine seven five three seven four double nine eight six. बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। ये छठा, प्रोफेसर शुल्टजे, किसके? प्रोफेसर शुल्टजे के अनुसार गणित पढ़ाने का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? दूसरी विधाओं में सहायता प्रदान करना, मानसिक शक्ति का विकास करना, यहाँ लिख लेना मानसिक शक्ति का विकास करना, खाली समय का सदुपयोग, और चौथा है प्राथमिकता तथा सामान्य सिद्धांतों से परिचित कराना।
इसका सही आंसर क्या होगा? तो प्रोफेसर सुल्टजे, सुल्टजे कौन है? प्रोफेसर सुल्टजे के अनुसार गणित पढ़ाने का प्राथमिक उद्देश्य मानसिक शक्ति का विकास करना। ऑप्शन नंबर बी, यहाँ शक्ति कर देना, मानसिक शक्ति का विकास करना। अगला क्वेश्चन है सातवां, ये बताएं, कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छाछठ ने गणित के प्रचलित पाठ्यक्रम में निम्न कमियों में से किन कमियों को बताया है? मतलब कोठारी कमीशन आया था उन्नीस सौ चौंसठ और छाछठ में, गणित के प्रचलित पाठ्यक्रम में निम्न कमियों में से किस कमियों को बताया? बताएं। गणित का वर्तमान पाठ्यक्रम अपूर्ण है, इसमें क्रियात्मक तथा रचनात्मक कार्यों का अभाव है, पाठ्यक्रम अति बोझिल है या उपयुक्त सभी। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में, कौन से ईस्वी में? उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में कोठारी कमीशन ने प्रचलित पाठ्यक्रम में क्रियात्मक तथा रचनात्मक कार्यों का अभाव, पाठ्यक्रम की अपूर्णता ही बोझिल होना आदि कमियों को दर्शाया है। तो इसमें देखो, कोठारी कमीशन ने गणित का वर्तमान पाठ्यक्रम अपूर्ण है, इसमें क्रियात्मक तथा रचनात्मक कार्यों का भी अभाव है और पाठ्यक्रम अति बोझिल, इन सब की कमियों को दर्शाया है। तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है आठवां, गणित की अच्छी पाठ्यपुस्तक की विशेषता क्या होनी चाहिए? बताएं। जो गणित है उसकी अच्छी पाठ्यपुस्तक की विशेषता क्या होनी चाहिए? हल किए हुए अनेक उदाहरण तथा अभ्यास के कुछ प्रश्न होते हैं, पर्याप्त मात्रा में हल किए हुए उदाहरण तथा अभ्यास के लिए अधिक प्रश्न होते हैं, सभी अभ्यास प्रश्न हल किए हुए होते हैं, या ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो गणित की अच्छी पाठ्यपुस्तक की विशेषता यह होनी चाहिए कि उसमें पर्याप्त मात्रा में हल किए हुए उदाहरण तथा अभ्यास के लिए अधिक प्रश्न हों। अगला क्वेश्चन है, ये बताएं नौवां, लघुत्तम समापवर्तक ज्ञात करने की विधि क्या है? बताएं। लघुत्तम समापवर्तक ज्ञात करने की विधि अपवर्त्य विधि, अभाज्य गुणनखंड विधि, सर्वनिष्ठ विभाज्य विधि या उपयुक्त सभी। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, लघुत्तम समापवर्तक ज्ञात करने की विधि अपवर्त विधि द्वारा भी ज्ञात किया जा सकता है, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा भी ज्ञात किया जा सकता है और सर्वनिष्ठ अभाज्य विधि द्वारा भी ज्ञात किया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मूल्यांकन से किन पक्षों से संबंधित सूचना प्राप्त होती है? परिमाणात्मक, गुणात्मक, उपयुक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं? बताएं। मूल्यांकन से किन पक्षों से संबंधित सूचना प्राप्त होती है? तो मूल्यांकन से परिमाणात्मक पक्षों से और गुणात्मक पक्षों से सूचना प्राप्त होती है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ग्यारहवां, त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है आधार गुणित लंबाई, एक बटा तीन आधार गुणित लंब, एक बटा दो आधार गुणित लंब और दो गुणित आधार गुणित लंब। बताएं, यह तो सभी को याद होगा। त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटा दो आधार गुणित लंब, ऑप्शन नंबर सी। त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटा दो आधार गुणित लंब। ये बताएं बारहवां, व्यापक मूल्यांकन से क्या आशय है? बताएं, संज्ञानात्मक मूल्यांकन, भावात्मक मूल्यांकन, क्रियात्मक योग्यता एवं मूल्यांकन और उपयुक्त सभी। बताएं व्यापक मूल्यांकन का क्या अर्थ है? बताएं। तो व्यापक मूल्यांकन से आशय होता है संज्ञानात्मक मूल्यांकन, भावात्मक मूल्यांकन और क्रियात्मक योग्यात्मक मूल्यांकन। तो ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन है तेरहवां, आकलित परिणामों की उपयोगिता का केंद्र क्या है? कठिन समस्याओं को पहचान कर हल करना, सबल तथा निर्बल पक्षों की पहचान करना, दोनों या इनमें से कोई नहीं। बताएं आकलित परिणामों की उपयोगिता का केंद्र से केंद्र क्या है? बताएं। तो आकलित परिणामों की उपयोगिता का केंद्र है कठिन समस्याओं को पहचान कर हल करना और सबल तथा निर्बल पक्षों की पहचान करना। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, गणित अधिगम के आकलन को कौन सा पक्ष इसे व्यवस्थित प्रक्रिया बनाता है? तार्किक संरचना, उत्तरोत्तर संरचना, दोनों या इनमें से कोई नहीं। बताएं इसका सही आंसर क्या होगा? गणित अधिगम के आकलन को तार्किक संरचना और उत्तरोत्तर संरचना दोनों ही व्यवस्थित प्रक्रिया बनाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। आज का आखिरी क्वेश्चन है, आंकड़ों के प्रकार हो सकते हैं व्यवस्थित, अव्यवस्थित, दोनों या इनमें से कोई नहीं। बताएं आंकड़ों के प्रकार हो सकते हैं। तो आंकड़ों के प्रकार व्यवस्थित भी हो सकते हैं और अव्यवस्थित भी हो सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यह दोनों। आज ये मैंने आपको मॉक टेस्ट नंबर थर्टी सिक्स कराया। इससे पहले अगर किसी ने मॉक टेस्ट नंबर गणित का थर्टी फाइव तक नहीं मिला है तो वो एक बार जो मैंने आपको नंबर दिए हैं उस नंबर पर मैसेज कर देना, तो मैं आपको वो लिंक सेंड कर दूंगा, या आप लेयर थ्री एजुकेशन की प्ले लिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और आपके कितने नंबर आए ये भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।